मैं Raebareli की इस महान और पुण्य भूमि को, यहां के लोगों को आदरपूर्वक नमन करता हूं। साथियों, गौरवमय इतिहास से जुड़े इस क्षेत्र के विकास के प्रति केंद्र और Uttar Pradesh की भाजपा सरकार पूरी तरह से समर्पित है। इसी भावना के तहत थोड़ी देर पहले यहां एक हजार करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट्स का शिलान्यास और लोकार्पण किया गया है। सड़क, घर, मेडिकल कॉलेज जैसी वो सारी परियोजनाएं जिनका थोड़ी देर पहले लोकार्पण और शिलान्यास हुआ है, वो आप सभी के जीवन को सरल और सुगम बनाने में मदद करने वाला है। इन सभी सुविधाओं में के लिए मैं आप सबको हृदयपूर्वक बहुत बहुत बधाई देता हूं। साथियों, यहां आने से पहले मैं पास ही में बनी मॉडर्न कोच फैक्ट्री में था। मैंने इस फैक्ट्री में इस वर्ष बने नौ सौवें डिब्बे को हरी झंडी भी दिखाने का मुझे अवसर मिला। जिस गति से अब वहां काम हो रहा है वह सचमुच में बहुत ही सराहनीय है। पहले की सरकारों की क्या कार्य संस्कृति रही है, कैसे देश के साधनों संसाधनों के साथ अन्याय हुआ है, इसकी गवाही Raebareli की रेल कोच फैक्ट्री भी है। आप सोचिए, ये फैक्ट्री साल दो हज़ार सात में स्वीकृत हुई थी। मकसद था वर्ष में एक हजार नए कोच बनाना। साल दो हज़ार दस में ये फैक्ट्री बनकर तैयार भी हो गई, लेकिन उसके बाद चार साल तक इस फैक्ट्री में कपूरथला से डिब्बे लेकर के उनमें पेंच कसने और पेंट करने का काम हुआ।
जो फैक्ट्री नए डिब्बे बनाने के लिए थी, उसे पूरी क्षमता से कभी काम ही नहीं करने दिया गया। हालत ये थी कि साल 2014 तक यहां की सिर्फ तीन प्रतिशत मशीनें ही काम कर रही थी। तीन प्रतिशत मशीन ही काम कर रही थी। हमने इस स्थिति को बदला। हमारी सरकार आने के तीन महीने के भीतर यहां से ऐसा कोच निकला जो पूरी तरह Raebareli की फैक्ट्री में बना हुआ था। भाजपा सरकार के प्रयास से अब सारी मशीनें पूर्ण क्षमता के साथ काम कर रही है। नई और आधुनिक मशीनों को लगाने का काम भी तेज गति से हो रहा है। इसी के नतीजा है कि पिछले वर्ष इस कोच फैक्ट्री से भैया आपका प्यार मेरे सर आंखों पर, आपका उत्साह भी मेरे सर आंखों पर, लेकिन मेरी आपसे प्रार्थना है कि औरों को भी जरा सुनने दीजिए। इतनी बड़ी तादाद में लोग आए हैं, आपका उत्साह, आपका जोश, आपका प्यार, ये सब मेरा सर आंखों पर। अब आप अनुमति दें तो आगे बोलना शुरू करूं, आगे बोलना शुरू करूं, बोलूं? आपकी इजाजत के बिना कोई काम मैं नहीं करता। देखिए, इतना प्यार, इतने आशीर्वाद, ये मेरा सौभाग्य है और इसके लिए मैं आपका आभारी हूं। लेकिन मुझे इतनी बड़ी तादाद में लोग आए हैं, उनको भी कुछ बातें सुननी है, तो आप कुछ समय के लिए आपके इस उत्साह को, इस जोश को थोड़ा संभाल के रखेंगे क्या? पक्का वादा निभाएंगे? शाबाश। Raebareli के नौजवान बहुत अच्छे हैं।
इसी के नतीजा है कि पिछले वर्ष इस कोच फैक्ट्री से 711 नए डब्बे बनकर निकले। अब मैं चाहूंगा कि अगले वर्ष मार्च तक ये संख्या बढ़ाकर 1400 के पार की जाए। साथियों, इस कोच फैक्ट्री के आधुनिकीकरण का काम निरंतर जारी है और अगले 2-3 वर्ष में नए कोच बनाने की इसकी क्षमता 3000 तक पहुंच जाएगी। और आपको मैं ये भी बताता हूं, हमारा प्रयास इसे 5000 कोच प्रति वर्ष तक ले जाने का है। इस कोच फैक्ट्री के लिए अब जो काम हो रहा है वो इसे भारत की ही नहीं, ये Raebareli की कोच मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री दुनिया की सबसे बड़ी रेल कोच फैक्ट्री बना देगा। और भाइयों बहनों, मैं छोटा सोचने की आदत ही नहीं रखता हूं। बहुत जल्द इस फैक्ट्री में देश भर की मेट्रो के डिब्बे बनेंगे, सेमी हाई-स्पीड ट्रेनों के डिब्बे बनेंगे, एल्यूमिनियम के आधुनिक और वजन में हल्के और मजबूत डिब्बे भी यहीं पर बनेंगे। भाइयों और बहनों, ये विस्तार सिर्फ यहां बनने वाले डिब्बों की संख्या और कोच फैक्ट्री का ही नहीं है। इस विस्तार से यहां के लोगों की जिंदगियों में भी एक नया विस्तार आएगा। अगर कोच फैक्ट्री की क्षमता बढ़ेगी तो यहां के युवाओं के लिए हर तरह के रोजगार बढ़ेंगे। उस दिन के बारे में सोचिए जब यहां हर रोज 10-12 नए कोच बनने लगेंगे।
इस फैक्ट्री की क्षमता का विस्तार कामगारों, इंजीनियरों, टेक्नीशियनों, डिप्लोमा होल्डर्स के लिए भी रोजगार के नए अवसर लेकर के आएगा। इतना ही नहीं, Raebareli के लघु और मध्यम उद्योगों को भी इसका लाभ मिलेगा। भाइयों और बहनों, साल 2014 से पहले इस रेल कोच फैक्ट्री के लिए Raebareli के स्थानीय बाजारों से, स्थानीय व्यापारियों से एक करोड़ रुपए से भी कम का सामान खरीदा जाता था। ये जरा चौंकाने वाली जानकारी आपको दे रहा हूं। बताऊं आपको? बताऊं? हमारी सरकार बनने से पहले इस फैक्ट्री को जो सामान लगता था, यहां लोकल लोगों से सिर्फ एक करोड़ रुपए का सामान खरीदा जाता था। वहीं जरा सुनिए, वहीं भाजपा का सरकार बनने के बाद इस वर्ष अब तक सवा सौ करोड़ रुपए का सामान रेल कोच फैक्ट्री के लिए यहां के स्थानीय व्यापारियों से खरीद चुकी है। अब जब फैक्ट्री का विस्तार होगा तो खरीद का भी आंकड़ा और बढ़ेगा। मुझे बताया गया है कि अब रेल मंत्रालय और यूपी सरकार मिलकर यहां एक रेल इंडस्ट्रियल पार्क भी बनाने जा रहे हैं। इस इंडस्ट्रियल पार्क के माध्यम से रेल फैक्ट्री को सामान की सप्लाई होगी और इसका सीधा फायदा यहां के लघु और मध्यम वर्ग के उद्योगों को मिलेगा। साथियों, आज एक और तथ्य मैं Raebareli के लोगों के सामने रखना चाहता हूं। जब पहले की सरकार ने यहां पर रेल कोच फैक्ट्री का निर्माण किया, तय किया था, तो ये भी तय हुआ था कि 5000 कर्मचारियों की नियुक्ति की जाएगी। ये पिछले वाली सरकार ने तय किया था और घोषणा की थी, मालाएं पहनी थी।
जिंदाबाद के नारे भी लग चुके थे। लेकिन आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि स्वीकृति इसके आधे पदों को ही दी गई। घोषणा 5000 की और स्वीकृति उसके आधे की। इतना ही नहीं, 2014 में हमारी सरकार में आने के बाद हमने ये भी देखा कि यहां की कोच फैक्ट्री में एक भी नई नियुक्ति नहीं हुई थी। आपको क्या-क्या बताया गया था और आपने भी कैसे-कैसे जयकार कर दिया था, एक को भी नहीं मिला था। जो कर्मचारी यहां काम कर रहे थे वो कपूरथला से लाए गए थे। अब आज की स्थिति ये है कि लगभग 2000 नए कर्मचारियों को हमारी सरकार ने नियुक्त कर दिया है। इतना ही नहीं, अस्थायी कर्मचारियों की संख्या भी जहां वर्ष 2014 में सिर्फ 200 थी, अब आज ये बढ़कर लगभग 1500 हो चुकी है। आज मुझे ये कहते हुए गर्व हो रहा है, गर्व का एहसास हो रहा है कि आने वाले समय में Raebareli रेल कोच निर्माण के मामले में एक ग्लोबल हब बनने वाला है। साथियों, कनेक्टिविटी को सुदृढ़ करने के लिए, देश के लोगों की सुविधाएं बढ़ाने के लिए रेलवे के अलावा हाईवे, एयरवे, वाटरवे और हाईवे हर क्षेत्र पर तेज गति से काम किया जा रहा है। यूपी में नदियों पर बन रहे वाटरवे हो, आधुनिक एक्सप्रेसवे हो या फिर गांव की सड़कें जीवन को आसान बनाने के लिए दिन रात काम किया जा रहा है। इसी मिशन के तहत Raebareli में भी हर क्षेत्र में काम तेज गति से आगे बढ़ रहा है।